नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूलों में पहली से सातवीं तक की वार्षिक परीक्षा कल से। जिले के उत्कृष्ट विद्यालयों को छोड़ सभी कोटि के विद्यालयों में पहली से सातवीं कक्षा तक की वार्षिक परीक्षा छह मई से शुरू होगी। बता दें, जिला शिक्षा विभाग की ओर से इसकी तैयारी कर ली गई है। परीक्षा सुबह साढ़े सात बजे से शुरू होगी, जो कि साढ़े नौ बजे तक चलेगी। बता दें, पहले दिन हिंदी, उर्दू, बंगला, उड़िया व अन्य जनजातीय भाषा की परीक्षा होगी। पहली व दूसरी कक्षा की मौखिक परीक्षा ली जाएगी, वहीं तीसरी से सातवीं तक की लिखित परीक्षा होगी। बता दें, परीक्षा तेरह मई तक चलेगी, जिसमें छः, आठ, नौ, दस, ग्यारह व तेरह मई को परीक्षा ली जानी है। हर विषय के लिए साठ साठ अंक निर्धारित हैं। छठी व सातवीं कक्षा के गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के लिए पचास पचास अंक की लिखित तथा दस दस अंक प्रोजेक्ट कार्य के लिए निर्धारित हैं। वहीं कॉपी का मूल्यांकन 12 से 15 जून तक किया जाना है। वहीं 16 जून को परिणाम भी घोषित किए जाएंगे। सीएम Hemant 3000 हाई स्कूल शिक्षकों को 19 मई को देंगे नियुक्ति पत्र। Jharkhand के हाई स्कूलों में 3000 शिक्षकों की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन नवनियुक्त शिक्षकों को उन्नीस मई को खेलगांव स्थित स्टेडियम में आयोजित समारोह में नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। बता दें, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आयोग द्वारा सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति की अनुशंसा स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से की गई। जिन विषयों में शिक्षकों की नियुक्ति की गई उनमें हिंदी, अंग्रेजी, गणित, भूगोल, विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, इतिहास, जनजातीय व क्षेत्रीय भाषा विषय में शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। वहीं तीन हजार नियुक्ति के बाद और शिक्षकों की नियुक्ति होगी, इसके लिए भी आवश्यक प्रक्रिया पूरी की जा रही है। आईएएस छवि रंजन को न्यायिक हिरासत में 6 मई को होगी पेशी। प्रवर्तन निदेशालय ने दस्तावेज में जालसाजी कर जमीन की खरीद बिक्री के मामले में गिरफ्तार आईएएस अधिकारी छवि रंजन को पीएमएलए के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की कोर्ट में शुक्रवार को पेशी किया। कोर्ट ने छवि रंजन को एक दिन के न्यायिक हिरासत में बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा भेज दिया है। इस दौरान ईडी ने कोर्ट से पाँच दिनों का रिमांड मांगा, पर कोर्ट ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया। अब शनिवार 6 मई को कोर्ट में उनकी फिर पेशी होगी। बता दें कि 10 घंटे की लंबी पूछताछ के बाद गुरुवार की रात ईडी ने छवि रंजन को गिरफ्तार किया। इसके बाद शुक्रवार को उसे एमपी एमएलए कोर्ट में पेश किया गया। बुद्ध पूर्णिमा की वजह से कोर्ट की जगह जज कॉलोनी स्थित विशेष न्यायाधीश के आवास में पेश करने की चर्चा थी, लेकिन पीएमएलए की विशेष न्यायाधीश के कोर्ट में उनकी पेशी हुई।
सांप ने काटा तो जिंदा सांप लेकर अस्पताल पहुंचा युवक। अक्सर आपने देखा होगा कि सांप के काटने से लोग डर जाते हैं। डरना लाजमी भी है क्योंकि सर्पदंश से कई लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। कभी कभी तो सांप इतना जहरीला होता है कि इलाज भी इंसान को बचा नहीं पाता। वहीं कई बार गांव में सांप काटने के बाद झाड़ फूक किया जाता है और ऐसे में भी लोगों की जान चली जाती है। लेकिन Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले से एक अंतरंगिनी मामला सामने आया है, जहां एक जहरीली सांप ने शख्स को डस लिया तो शख्स ने सांप को जिंदा उठाया और अस्पताल पहुंच गया। घटना पश्चिमी सिंहभूम जिले के जैतगढ़ प्रखंड अंतर्गत चंपुआ अनुमंडल का है, जहां वासुदेवपुर स्वास्थ्य केंद्र में एक अजीबोगरीब नज़ारा देखने को मिला। दरअसल इलाके के एक युवक को जहरीली सांप ने काट लिया, जिसके बाद युवक जिंदा सांप को हाथ में पकड़कर सीधे वासुदेव स्वास्थ्य केंद्र पहुंच गया। गुमला में 23 वर्षीय विक्षिप्त लड़की से रेप। Jharkhand के गुमला स्थित एक गांव में 23 वर्षीय विक्षिप्त लड़की के साथ दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है। यह घटना गुरुवार देर रात की है। पीड़िता के साथ बेरहमी से मारपीट की गई। पुलिस ने उसे इलाज के लिए गुमला सदर अस्पताल में भर्ती कराया है। पीड़िता बेहोश की हालात में है। पुलिस प्रथम दृश्यता इसे रेप का मामला मानते हुए मामले की छानबीन में जुटी है। घटना के बाबत पीड़िता के परिजनों ने बताया है कि गुरुवार को गांव में शादी समारोह था। पीड़िता की मां समेत परिवार के अन्य सदस्य भी शादी में गए हुए थे। बिहार में जातीय जनगणना पर कोर्ट ने लगाई रोक, Jharkhand में शुरू हुई सियासत। बिहार में जाति आधारित जनगणना पर पटना हाईकोर्ट के द्वारा लगाए गए रोक का असर Jharkhand की सियासत पर भी दिखने लगा है। कल तक जाति आधारित जनगणना की मांग कर रहे Jharkhand के राजनेता इसके लिए एक दूसरे को दोषी ठहराने में जुट गए हैं। वहीं सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भारतीय जनता पार्टी पर जाति आधारित गणना नहीं कराने का पक्ष होने का आरोप लगाते हुए इस फैसले के पीछे भी बीजेपी का हाथ होने का आरोप लगाया है। Jharkhand में पीडीएस का हाल बेहाल, ग्रीन कार्ड धारकों को नहीं मिल रहा राशन। राज्य में पीडीएस पूरी तरह से बेपटरी हो गई है। राशन के अलावे पिछले छह महीने से खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के द्वारा नमक की भी आपूर्ति नियमित रूप से नहीं की जा रही है। सरकारी चीनी की मिठास भी लोगों से दूर हो गई है। इसके पीछे भले ही सरकार के द्वारा लाख तर्क दिए जा रहे हो, मगर हकीकत विभाग के आंकड़े बता रहे हैं कि किस तरह से लोगों तक राशन मुहैया कराई जा रही है। बता दें, राज्य में ग्रीन कार्ड धारकों की संख्या चार लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ इक्यानवे है, जिन्हें पिछले छः महीने से राशन उपलब्ध नहीं कराया जा रहा है। इसी तरह पीएमजीकेवाई योजना से मिलने वाले अनाज का हाल है, जो जनवरी महीने से राज्य की ग्रामीण जनता को नहीं मिल पाई है, जिसके तहत बासठ लाख बासठ हज़ार नौ सौ उनचास कार्डधारी हैं। यदि चीनी की बात करें तो चालू महीने मई की बात हो तो दूर, अप्रैल महीने में महज पाँच पॉइंट नौ आठ कार्डधारियों को ही चीनी मिला है।
Jharkhand में दिखेगा मोचा का असर। पिछले कुछ दिनों से राजधानी समेत पूरे राज्य में आंशिक बादल छाए रहने व बूंदाबांदी से जहां तापमान गिर गया है, वहीं ताजा आंकड़ा बता रहा है कि 10 मई तक पूरे राज्य का आसमान साफ रहेगा और मौसम शुष्क बना रहेगा, जिससे तापमान में दो से तीन डिग्री तक वृद्धि होगी। फिर से गर्मी का असर बढ़ेगा। बता दें, पिछले 24 घंटे के मौसम की बात करें तो लोहरदगा के कुछ हिस्सों में सबसे अधिक 18.6 मिलीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई। वहीं सबसे अधिक तापमान 36.3 डिग्री गोड्डा का, जबकि सबसे कम 21.5 डिग्री रामगढ़ जिले का रिकॉर्ड किया गया। मौसम में लगातार हो रहे बादल का असर शहर में आम जनजीवन पर भी देखने को मिल रहा है। बता दें, मौसमी बीमारी सर्दी, खांसी, जुकाम से पीड़ित लोगों की संख्या अस्पतालों में बढ़ने लगी है। वहीं मौसम केंद्र के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि मोचा चक्रवात का असर Jharkhand में दिखेगा। बंगाल के कुछ हिस्सों में और उत्तर पूर्वी राज्यों में इसका अधिक असर दिखेगा। सात मई तक चक्रवात की तीव्रता का निर्धारण होने और कम दबाव का क्षेत्र बनने के बाद ही Jharkhand में इसका असर होगा। कोल इंडिया के नब्बे हजार ठेका श्रमिकों की मजदूरी बढ़ी। कोल इंडिया व उसकी इकाइयों में काम करने वाले करीब नब्बे हजार ठेका मजदूरों के वेतन में वृद्धि हुई है। केंद्रीय मुख्य श्रमायुक्त ने औद्योगिक क्षेत्र के ठेका मजदूरों की अगली छमाही के लिए वेरिएबल डियरनेस अलाउंस की घोषणा कर दी है। वीडीए में 35 से उनसठ रुपए तक की बढ़ोतरी हुई है। बता दें, कोल इंडिया ने सभी इकाइयों को केंद्रीय श्रम मंत्रालय की ओर से जारी नई दर के अनुसार भुगतान के निर्देश गुरुवार को कोयला कंपनियों को इससे संबंधित पत्र प्राप्त हुआ। कोल इंडिया के कार्यकारी निदेशक व औद्योगिक महाप्रबंधक अजय कुमार चौधरी ने सभी कंपनियों को जारी पत्र में विभिन्न संवर्गों के श्रमिकों के लिए नई मजदूरी दर एक अप्रैल से लागू करने का निर्देश दिया है। यह दर एक अप्रैल से 30 सितंबर 2023 तक के लिए जारी की गई है। जंगली हाथियों का आतंक, पति पत्नी समेत मासूम बच्ची की हुई मौत। चंदवा थाना क्षेत्र के जंगलों से सटे ग्रामीण इलाकों में जंगली हाथियों का उत्पात थमने का नाम नहीं ले रहा। गुरुवार की मध्य रात्रि दर्जन से अधिक संख्या में जंगली हाथियों के झुंड के मालहन पंचायत स्थित ईट भट्टे में एक ही परिवार के तीन लोगों को कुचलकर मार डाला। मृतकों में पति पत्नी भानु भूया छब्बीस वर्षीय व बबीता देवी तेईस वर्षीय, वहीं पुत्री मंजीसा कुमारी शामिल हैं। तीनों मृतकों के शव को कब्जे में लेकर वन विभाग व चंदवा पुलिस अग्रेतर कार्रवाई में जुट गई है। प्रत्यक्षदर्शी मजदूरों की माने तो उत्तर दिशा से एक दर्जन से अधिक की संख्या में जंगली हाथियों का झुंड मध्य रात्रि अचानक आ धमका, भट्ठा के समीप पेड़ों को गिरा दिया। वहीं जंगली हाथियों के वहां पहुंचने और पेड़ गिरे जाने की सूचना के बाद भट्ठे में मजदूर में भगदड़ मच गई। कुछ मजदूरों ने भागकर अपनी जान बचाई। वहीं अपनी बच्ची को गोद में लेकर भाग रही बबीता देवी को हाथी ने सूंड में दबोच लिया, पटक व कुचलकर मार डाला।
Jharkhand में 31 मई तक चलेगा तंबाकू निषेध कार्यक्रम। स्वास्थ्य विभाग की ओर से हमें भोजन चाहिए तंबाकू नहीं थीम पर राज्य भर में तंबाकू निषेध कार्यक्रम चल रहा है। यह विशेष अभियान 31 मई तक चलेगा। इसी संदर्भ में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह ने सभी उपायुक्त एवं सिविल सर्जन को पत्र भेजा है। इसमें कहा गया है कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस 31 मई के पहले तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम COTPA act 2003, e cigarette act 2019 के प्रभावकारी अनुपालन एवं वैकल्पिक रोजगार के बारे में लोगों को जानकारी दी जाए। इस कार्यक्रम के पहले चरण में 7 मई तक राज्य के सभी स्कूल कॉलेज में तंबाकू मुक्त शिक्षण संस्थान निर्देशकों का कड़ाई से अनुपालन, दीवार लेखन, थीम आधारित गोष्ठी, क्विज, पोस्टर मेकिंग, निबंध, शपथ आदि कार्यक्रम किए जाएं। गौतम बुद्ध की जयंती में प्रभात फेरी। भगवान गौतम बुद्ध जयंती शुक्रवार को है। इस दिन भगवान बुद्ध का पच्चीस सौ सड़सठवां जन्मोत्सव मनाया जाएगा। इसकी सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। इसके लिए मंदिरों को सजा दिया गया है। जयपुर स्थित बुद्ध मंदिर में प्रातः नौ बजकर दस मिनट दीप प्रज्वलन किया जाएगा। यहीं दिन के साढ़े दस बजे से प्रभात फेरी निकाली जाएगी। इसमें भक्त माथे पर त्रिपिटक लेकर मंदिर परिसर से निकलते हुए विभिन्न स्थानों का परिभ्रमण कर वापस बुद्ध मंदिर लौटेंगे। धन्यवाद।